बात जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले की करेंगे, जहाँ एक बार फिर अखनूर में आतंकवादियों ने सेना के काफिले पर अटैक किया। अखनूर में आतंकियों ने घात लगाकर सेना की एंबुलेंस पर कई राउंड फायरिंग की। फायरिंग के बाद आतंकी मौके से फरार हो गए। आतंकी हमले के बाद अखनूर और उसके आसपास के इलाके में सेना ने चौकसी बढ़ा दी है। आतंकियों की तलाश के लिए पूरे इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। चप्पे चप्पे पर सेना की नजर है। सुबह जब सेना का काफिला एलओसी के पास से गुजर रहा था, तभी वहां छिपे आतंकियों ने एंबुलेंस पर गोलियां बरसानी शुरू कर दी। इस हमले में एंबुलेंस को काफी नुकसान पहुंचा है। एंबुलेंस की कांच पूरी तरह से टूट गया है। ऐसा कहा जा रहा है कि इस हमले में तीन से चार आतंकी शामिल हो सकते हैं। आतंकी हमले के बाद पूरे इलाके में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। सेना और पुलिस मिलकर ज्वाइंट ऑपरेशन चला रही है। हर आने जाने वाले गाड़ियों की सख्ती से चेकिंग की जा रही है। ऐसा कहा जा रहा है कि फायरिंग के बाद आतंकी स्थानीय मंदिर के आसपास छिपे हो सकते हैं। लगातार हो रहे आतंकवादी हमले की गंभीरता को देखते हुए जम्मू कश्मीर पुलिस, भारतीय सेना और स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप की टीम पूरे इलाके की घेराबंदी कर हर आने जाने वाले पर नजर रख रही है। और मेरे साथ मेरे सहयोगी मनीष प्रसाद इस वक्त जुड़ गए। मनीष, बताइए इस आतंकी घटना के बारे में क्या डिटेल मिल पा रही है? कितने आतंकी थे जिन्होंने घात लगाकर यह हमला किया है सेना के काफिले पर?
प्राची, सबसे पहले तो हम सीक्वेंस बता दें, करीबन साढ़े छह बजे का वक्त था जब वहां के एक स्थानीय लड़के ने इन तीन आतंकियों को, संदिग्ध व्यक्तियों को देखा जिनके पास हथियार थे। उसके बाद ये जानकारी भारतीय सेना को मिली। उसी दौरान जो भारतीय सेना का करीबन तीन से चार गाड़ियों का काफिला और कॉन्वॉय था, जिसमें एक फील्ड सर्जिकल व्हीकल यानी ये जो एंबुलेंस आपको दिखाई दे रही है वो भी शामिल थी, वो उधर से गुजर रही थी। मेन रेड रोड का एरिया है, रेड रोड हेड का एरिया है और ये शिव मंदिर के पास का एरिया है, बट्टल इलाका पड़ता है अखनूर का। उसी क्रॉसिंग के दौरान आतंकियों ने करीबन 10 से 15 राउंड इसी जो एंबुलेंस है आर्मी की उसके ऊपर फायर किया। फायर करने के बाद वहां से उन्होंने भागने की कोशिश की और फिर उसके बाद भारतीय सेना ने काउंटर फायर किया, क्योंकि ये जो एरिया है वो एक तरफ सुंदरबनी को जोड़ता है, दूसरी तरफ अखनूर का एरिया है और तीसरी तरफ ये एरिया मेन जम्मू की तरफ आता है।
जी
तो इसी वजह से चारों तरफ से अब घेराबंदी की गई है। इसमें अभी तक जो जानकारी मिल रही है थर्टी फोर फील्ड सर्जिकल जो हॉस्पिटल है, थर्टी फोर फील्ड हॉस्पिटल है जम्मू का, वहां पर जिनको इनिशियली छोटी मोटी चोट लगी थी, जो घायल हुए थे, उनको वहां पे भेजा गया, जो पूरी तरीके से सिर और अभी उनकी हालत बिल्कुल स्टेबल है।
जी ठीक है, यानी सुरक्षा बलों ने पूरी तरीके से अपना मोर्चा संभाल लिया है।
लेकिन।
इन आतंकियों का जल्द पता लगाया जाएगा और उनका खात्मा किया जाएगा। शुक्रिया आपका मनीष तमाम जानकारी के लिए।